विक्रम संबत 1903, इस्वी सन 1936-36 सुवर्ण पुरी मा प्रथम वार समय सार प्रवचन प्रारंभ वर्ष वितराग मानी मर्म उद्घाटक पूज गुरुदेव श्रीना प्रवचनों मा नाटक समय सार नो बंध अधिकार चाले छे एक कल्लाक सुधी अविरत वहतोय अम्रुद धोध श्रोताओने भींजवे छे ने कशाय थी कलुषित संतप्त रदयो परम शांति नो अनुभव करे छे आ तीर्थंकर दूत ने कारणे भव्योंने माटे जाने के अग्नाननी मतराते ग्नान सुर्योदे थायो छे बढ़ बढ़ता भवताप मां शीतल वीतराग कल्प व्रुक्षनी चायणी सांप्णी छे अफाट भववन मां मीठा पाणी नी चैतन्य वीरडी फूटी छे ते मज मिध्यात्वना जाडा जाखरा उग्या हता ते साफ थैने मार्ग जढ़हर तो थयो छे कार्तक सुध छट शुक्रवारे स्वपना आवे छे पोते कोई एवा तीर्थ दाम मां आव्या छे कि जयां घणा सुन्दर मोट्टा ने शिकरबंद मंदिरों छे साथे वो भास थाय छे कि पोते अहिया अगाव आवी गया छे अने पूजापन करी छे किमके एक मंदिर मां थी बीजा मंदिर मां जवाना रस्ता जानीता लागे छे आ मंदिरों खाली देखाता होवा थी विचार आवे छे कि हुँ एकांत वास शोधूं छूं तो आ स्थान सुन्दर छे अई ध्यान करवा बेसी जाओं शाश्वत जिन प्रतिमाना पूजन्नों अवसर अश्तान निकाप पर्व आवे छे तो स्वप्न पन तेने अनुरूप छे ने कार्तक सुद्बारस गुरुबार फरी ने एक मंगल स्वप्ना आवे छे जे मा आ पदनी धून घणी चाले छे वर्षो सुधी अम्रुत्मय वानी नी वर्षा थवानी छे तेनो जाने के संकेत छे ने माक्षर सुद आठम सोमवारे रात्रीना लगभग ग्यार वागे स्वप्ना आवे छे पोते कोई जिगनासू साथे समय सार जी परमागम विशे चर्चा करे छे अने तेमा न्यायोन उस्थापन अद्भुद द्रडता थी करे छे समय सार जी प्राण प्यारूं छे ने एक वार स्थानक वासी साधू कहे तंदुल मच्छ वारमवार मोढूं उगारतो हतो शरीरनी क्रिया करतो हतो एकले नरके गयो तेम नामा शरीरनी क्रिया मुख्य छे ने ते थी आम क्याय छे तेने प्रेम थी समझावतां कयूं? भाई, एम न थी, ते पोताना पापना परिनाम थी नरके गयो छे, शरीरनी क्रिया थी नहीं, शरीरनी क्रिया थी धर्मतो थतो न थी, परन्तु पुण्य के पाप पन थता न थी, ए वात समझाय छे ने? व्याख्यान मां श्री दीप चंद जी कृत अनुभव प्रकाश उपर प्रवचनों चालता हता, ते पूरुन थता पोशवद मां श्रीमद राजचंद्र ग्रंथ उपर प्रवचनों शरू थाए छे जे मां जिम पिता प्रेम थी पुत्र ने समझावे अने गुरु करुणा थी शिश्यने संबोधे, तेम गुरुदेव श्री प्रसन्नता तेमज सरलता थी शाश्वत सुखनों मार्ग बतावे छे, अने आत्मशान्ती ना प्यासा जीवों ने तुरुप्त करे छे महासुद 14 बुद्वार हुँ तीर्थं कर छुँँ विगेरे घणी बधी वातो स्वप्नमा आवे छे चैत्रवद आठमना दिवसे जेओ श्रीनु सानिध्य भक्तों ने कल्यानकारी मंगल मैं छे एवा गुरुदेव श्रीना शासन्नी प्रभावनामा विशिष्ट प्रकारे निमित्त थाए एवो योग प्रसंग बने छे अने ते छे पूज बैन श्रीने पूज गुरुदेव श्रीना तेमज पोताना भवोनु जाती स्मरण ग्नान प्रगट्मूं। आवाद पूज बैन श्री कोई ने कहता न थी। वडिल बंधु के जेमनों पोताना उपर अनहत प्रेम छे एवा अती सरल्स्वभावी ने भद्रिक मोटा भाई श्री खुशाल भाई ओपरेशन माटे भावनगरनी हॉस्पिटल मां जतां पहला दर्शन करवा स्टार ओफ इंडिया आवे छे अने कह छे प्रभू हूँ ज पर्गवास थाए छे आ वैराज्य प्रसंगे श्री पद्मननदी पंच विषतीनों अनित्य पंचाशत अधिकार प्रवचन्मा वांच्वामा आवे छे आ प्रसंग पछी सवार अने बपोर इम बेवखत प्रवचन आपवानी शरुवात थाए छे जे परंपरा जीवन ना अन्त सुधी अविरत धाराये चालू रही। खुशाल भाईना अवसान पछी तेमना संबंध मा एवू स्वपना आवे छे कि तेओ मेडी बंध मकान मा मनुष्य तरीके रहे छे। सरण स्वभावी हताने श्रावन सुध सातम शुक्रवारे परोड़िये चारवागे स्वपन मा फरियेकवार तीर्थ स्थान आवे छे। तेमा आरस्पाहणना मोट्टा मोट्टा सुन्दर जिन मंदिरों देखाये छे। तेनी पोते यात्रा करे छे अने साथे घणाबता यात्रीकोपण छे। जाने आ भविश्यमा थानारा यात्रा महोत्सवना भणकार तो न थीने। परिवर्तन कर्याने बे वर्ष विती गया छे। सत्यशोधक जिग्नासु मध्यस्त जीवो तथा पुरुशार्थ प्रेरक पूज्य गुरुदेव श्री प्रत्य भक्तिवंत जीवोनों प्रवा इटलो वध्वा लागे छे। मुमुक्षुओ समाता न थी, जेम भम्रो फूल प्रत्य आकर्शाय छे, तेम वस्तु स्वरूपना उंडा रहस्यो खुल्ला करनार गुरुवर्ना प्रभावक व्यक्तित्व अंतर्मग्न दशा ने विवेग्नान थी प्रभावित थाई गणा जीवो खेंचाई ने मास तेमज प्रवचन माटे हवे कोई विशाल जग्या शोध्वी पडशे। भादर्वा सुध त्रीज आजना दिवसे अध्यात्मनी इमारत ना पाया समान ग्रन्थाधिराज श्री समय सारजी उपर बिजीवार्ना जाहर प्रवचनों शरू थाए छे। प्रवचनों परिवर्तन पहला सम्वार्ना जाहर प्रवचनों परिवर्तन पहला सम्वार्वार्ना शरू थाए छे। तोगणिसो नेवुना राजगोटना चातुरमास दर्म्यान भादरवास सुध आठमना रोज प्रारंब थायला। समयसार उपरना प्रवचनों संबंधी प्रशम मूर्ती पूजय बहन्ष्री चमपाबेनना शब्दों पूजय गुरुदेवे समयसार अद्भुत अने अपूर्वरीते समझावियों छे। एम थई जाय के वह गुरुदेव वह मन वचन काया आपनी चरण सेवामा अरपन करिये तोपण उच्छूं छे। आहा समयसार मा कोई अग्भुत रहस्य भर्यूम छे। कुरुपालु देव श्रीमद राज चंद्रजी ने समाधी मरण समये बेत्रण घर सुधी संबलाये वो घरड़ियों चालेव हतो। ते प्रसंग उपर थी एक भाई पूजय गुरुदेव श्री ने कैये छे। आप त्यारे कौचो एटले मानिये छिये, खबर पड़े छे कि श्रीमद जी केवा हता, नहीं तर हुँ तेमने ग्णानी मानतो नहीं। तेमना समाधी मरण समये हुँ त्यां बेठो हतो, त्यारे मनमा एम थतु हतु कि जो तेओ ग्णानी होय, तो आबू मरण। ग्णानी धर्मात्मानी अंतरंग परिणती ने ओलखनार कहान गुरुदेव समझावे छे। भाई, ए अवाज आवतो हतो, तेतो देहनी क्रिया हती। ते वखते पण तेमनो आत्मा तो आनंद मा हतो। दे छूटता भले वार लागी। पण आत्मा तो अंदर मा समाई गयो हतो। तेमने पोतानी परियाये ने अंतरमा वाली दिदे यती। जगतु धारक पूजे गुरुदेव श्रीनु स्वास्थ सामान ने पणे सारूज रहे छे। क्यारेक ते नबणू पड़े छे। आवर्षे तब्यतमा जरा फेरफार थाये छे औने पछी सारूं थाई जा तद दन सारी रहे एम जहंखना छे। शुब भावना पक्षपाती एक भाई कहे छे। द्रव्य संग्रह नी 35 मी गाथामा आवे छे के व्रत समिती ए संबर निर्जरानू कारण छे। करुणाबंत गुरुवर समाधान करावे छे। भाई व्रत इतले शुभा शुब राग विकल्पोनी निव्रुत्ती ते व्रत आवी चोक्षी टीका त्यां छे। अर्थात स्वरूप माँ विटलाई जवारूप लीनता रूप निश्चय व्रत नी ते वाद छे अने ते संबर निर्जरा मोक्ष नू कारण छे। शास्त्रों ना यथार्थ अर्थ समझवा पड 1. अनुभव ग्नान विना निवेडो न थी 2. वीतराग प्रभुए दर्शावेला वीर मार्ग मा राग ना रस्या एवा कायरों नू नहीं पन शूरा पुरुशार्थी थाई आत्मस्वरूप मा जंपलाव नार नू काम छे 3. तत्वा भ्यास पूर्वग भेद ग्नान करी आत्मानू भूती प्राप्त करवी एज धर्मनू पहलू पगत्यूं छे। आ प्रकारे मंगलवानी सूनता सूनता विक्रम संबत 1903 नू वर्ष क्यारे पूर्ण थयूं ते पन भक्तों ने खबर नारे। ग्नान वैराग्यना अपूर्व बोधवडे सिंचन करी भक्तों नी ग्नान वेलडीने सजीवन करनार गुरुदेवना चरण कमणमा वन्दन।